गुट इविंग तुट वेरी डिविंग तो अल फियू आप लोग तो आज हम कवर करेंगे 20 से 28 जून का पार्ट सेकेंड ठीक है कल हमने पार्ट वन किया था और जिन बच्चों ने पार्ट वन नहीं देखा तो मैं चाहूंगा कि वह पार्ट वन भी जुरूर देख लें ठी क्लासिस जल्दी स्टार्ट हो जाएंगी हम बता देंगे उसके बारे में हाँ जी निर्च जी हम टेलीग्राम पर जुरूर डाल देंगे आपकी ओके देखो मण जिंद्र कौर्जी जारातर एक्जाम जो है आजकल करंट औरीन्टर्ड या रहे है ठीक है इसको क्यम और अजिव्анс के नेहा ऑजक्णे न स्टार्ण के एक्जार्वें चुर्याभ पाहूंचaden आजरदे देखो तो आजकल जो जारतर पंजाब के एक्जाम्स हैं, उनके लेकर अगर मैं बात करूँ, जारतर पंजाब related एक्जाम्स हैं, उसमें current की वेटेज अपने आप बहुत जादा रहेगी, ठेक है, आजकल एक्जाम आते भी current oriented है, और ये जो current affairs अभी चल रहे हैं, ये तो जादा ही important ह अभी काफी सारी vacances आ गई है, अचा vacances को लेकर हम सारी updates अपने channel पर डालते रहते हैं, तो आप में से जिस भी बच्चे ने हमारा channel subscribe नहीं किया हुआ, वो channel subscribe कर लो, bell icon दबा दो, ताकि job को लेकर कोई भी notification अगर आ रही है, कोई भी change हो रहा है, कोई syllabus में कोई बदलाव हो र ठीक है, तो I guess audible मैं अच्छे से होगा अप लोगों को, और clear दिखाई दे रहा है सब कुछ, हां जी एक बार बता दो सब लोग, audible and clear है या नहीं So very good evening, काफी बच्चों के comment आ रहे हैं, हर बच्चे comment सोड़ा सा reply करना मुश्किल है Body balance clear, चलिए जी, ओके जी, तो start करते हैं बच्चे आज का lecture ठीक है, और जिन्होंने पिछला lecture नहीं देखा हुआ कल वाला वो भी जरूर देख लें, ठीक है, कल हमने part 1 किया था, आज हम part 2 कर रहे हैं, 20-28th of June का, ओके, तो start करते हैं तो पहली news हमारे पास BRICS को लेकर है, ठीक है, ठीक है, जब भी हम बात करेंगे BRICS की, तो पहले तो आपको क्या पता होना चाहिए, BRICS है क्या, तो 5 countries का group है, 5 कौन सी countries, जो big developing economies है, Brazil, Russia, India, China, South Africa, ठीक है, तो 5 countries में मिलकर एक group बनाया हुए, BRICS, जो time to time meetings करते हैं, एजंडा पर बात करते हैं, तो इन्होंने अभी किस चीज को लेकर बात की, green hydrogen summit, ठीक है, hydrogen gas जो है, वो बहुत ही potential ऐसा रखती है, जो आने वाले time में हम, बहुत बढ़े level पर उसको use कर पाए, तो green hydrogen summit हुआ था 2021, जो की virtually हुआ, ठीक है, और इसको किसने anchor किया, किसने इसको lead किया, तो एक और चीज याद रखनी है, कि hydrogen जो है, वो जब electrolysis से produce की जाती है, बड़ा interesting point बता रहा हूँ, पहले तो आपको यह चीज बता दू, जो hydrogen gas है, उसको discover किसने किया था, यह मैंने पिछले lectures में बताया भी है, फिर से repeat करते था हूँ, hydrogen gas को discover किसने किया था, Henry Cavendish ने, याद र करते हो, तो उसको हम बोलते है, green hydrogen, यह question याद रखना, इसके बारे में आप से exam में पूछा रखता है, पूरी possibility है, क्योंकि आज कल hydrogen summit हो रहे है, hydrogen को लेकर बहुत ज़रा बात हो रही है, ठीक है, और 2021 की जो BRICS की chairmanship है, वो इंडिया के पास, यह याद रखना, हर साल chairmanship rotate होत theme भी याद रखना, किसी भी paper में theme भी आप से पूछी आ सकती है, एक बात और मैं बताना चाहूँगा, BRICS countries ने एक bank भी बनाया हुआ है, जिसको हम बोलते है, NDB, इसको कोई national bank नहीं कहीगा, जाद तर बच्चे national बोल देते हैं, गलत, इसको हम बोलते है, new development bank, याद रखना बच्चे, BRICS countries ने एक bank भी बनाया हुआ है, new development bank, NDB, ठीक है, और इसका headquarter आपको कहाँ देखने हो मिलेगा, इसका headquarter आपको देखने हो मिलेगा, शेंगाई में, ठीक है, इसका headquarter आपको कहाँ देखने हो मिलेगा, NDB का, शेंगाई में, तो these are the some basic facts, जो हमारे पास यहाँ है, basic basic चीज़े आज रखनी है, basic चीज़ों को लेकर जादा question पूछ ले जाते हैं, चले मैं एक अच्छा question पूछता हूँ, hydrogen को लेकर, थोड़ा सा technical है, hydrogen gas metal की रूप में behave कब करती है, की condition में, when hydrogen gas behave as a metal, जल्दी से comment section में comment करके बताओ, देखते हैं सबसे बहले कौन answer करते है हान जी, रोईद जी, YouTube पे वीडियो सेव रहती है हमारी, नई रजश्वर्मा जब hydrogen से रेक्पनी करती ओके, देखो बच्चे, मैं यहाँ पर एक बात बताना चाहूंगा, official class निहाँ जी, बता देंगे अभी आपको, hopefully 10 July से start हो जालेकिन, अभी exact confirmation नहीं है, तो इस चीज़ को थोड़ा सा याद रखना, ठीक है, नहीं बच्चे, आपको बदा दू कि hydrogen gas metal की तरह behave कब करती है, ब hydrogen का, जो atomic number है, वो भी याद रख लेना, बहुत simple question है, although, लेकिन, फिर से होई बात, कहीं बार, simple question ही, दोगा दे रहते हैं, so atomic number, sorry, atomic gas लिखने मैंने, atomic number, जो है, hydrogen का, वो कितना है, 1, चीक है, चलेजे, next नवारे पास, निस्था capacity building program, देखें बच्चे, on the line of national education policy 2020, national education policy की पर, उसी के जैसे ही, एक लव्य model schools, जो है, वहाँ पर एक program चला जाएगा, teachers की training को लेकर, that is known to be NISTHा, पहले तो हम देख लेते हैं, NISTHा की full form क्या है, NISTHा here means, national initiative for school heads, and teachers holistic advancements, देखें, बचें, teaching एक ऐसा process होता है, जहाँ पर हमेशा आपको सीखने को मिलता है, ऐसा निया कि teacher सिर्फ सिखाते हैं, teachers को भी काफी कुछ सीखने को मिलता है, और teachers को सीखना भी चाहिए, teaching एक ऐसा process है, जिसमें आप हमेशा सीखते हैं, कई सारी चीज़ें आपको सीखने को मिलती है, okay, तो अब आपने याद रखना है, पहली बात को एक लव्य model schools हैं क्या, यह जो scheduled tribe community है, उनकी help करने के लिए, ministry of tribal affairs ने special schools बनाये थे, एक लव्य schools, एक लव्य model residential schools, इन schools में teachers की training के लिए प्रोग्राम चलाया गया है, निस्था, पहला question नमारे पास ही हो गया, simple simple question, और दूसरा question, निस्था की full form, अब यहाँ पर जो interesting चीज़ मुझे इस पूरी news में दिखाई दी, यहाँ पर एक word दिखा हुआ, national education policy 2020, जो पंजाब और हर्याना के आने वाले exams है, वहाँ पर national education policy को लेकर question आने की बहुत possibility रहेगी, आपको बता दू कि आजादी से लेकर अब तक, तीन बार education policies आई है, सबसे पहले आई थी 1968 में, फिर 1986 में, और अब आई है 2020 में, तो यह ची 2020 में, अब एक question जो यहाँ पर अच्छा बन जाता है, कि 2020 वाली national education policy जो आई है, वो किस की chairmanship के अंडर आई है, तो answer मैं आपको बता देता हूँ, के kasturi rangan, answer मैंने आपको बता दिया, याद रखना बहुत important question, किस person की अध्यक्षता में, national education policy को बनाया गया है, के kasturi rangan, इंड see, जिसमें criteria follow होगा, 5 plus 3 plus 3 plus 4 का, ये criteria follow होगा, 5 plus 3 plus 3 plus 4 का criteria इसमें use होगा, एक और अच्छा question मैं आपको और बता देता हूँ, कि national education policy के साथ government ने एक लक्ष स्थापित किया है, एक लक्ष रखा है अपने अपने लिए वो क्या, कि हम education पे 6% खर्च करेंगे GDP का, तो ये भी याद रखने अपने, center government ने कितना percent education पे खर्च करने का लक्ष रखा है, तो center government ने कहा है कि हम 6% अपनी GDP का education के उपर खर्च करेंगे, ठीक है, तो यहाँ तक हमने सारी बात करी, अब education policy को लेकर ये question में पूछ लेता हूँ, ज्यान सा सुनिएगा, national education policy में एक body बनाने की बा से, आप मुझे comment section में comment करके बताइए, कि इसमें हमारे पास R stand for what, in N-H-E-R-A, R stand for what, हाँ जी, कोई question है तो आप मुझसे पूछ लो, हाँ जी, इस news में कोई question है, तो पूछ लो, बाकी मुझे, हर्मन बाजवाजी गलत है, रूरल नहीं है, रिसोर्स भी नहीं है, रूरल भी बोल रहे है, रिसोर्स भी बोल रहे है, साहिल ने सही अंसर दिये, साहिल का अंसर सही है, देखो बच्चे, आज की लेट में अगर फुल फॉर्म पूछी जाएगी, तो हमारे पास इस तरह का ही question आपको मिलेगा, regulatory, डिपी का शर्मा मैं बताता हूं, यह हमारे पास क्या है, सुराज़त का सही अंसर है, मन्जिंदर कोर का सही अंसर है, देखिए बच्चे समझने की कोशिश कीजिएगा, मैं आप सब लोगों को बता रहेता हूं, कि हमारे पास अगर N.E.H.E.R.A. की बात करे, National Higher Education Regulatory Authority नाम से एक बॉड़ी बन कहा गया है, National Education Policy में कहा गया है, और याद रखेगा, काफी सारे questions मैंने आपको यहां पर बताए, जिन को लेकर exam में कुछ ना कुछ आप से पूछा जाही सकता है, ठीक है, सो किसी को यहां पर कोई doubt है, तो बता दीजिए मुझे, नहीं तो हम आगे चलते हैं. हाँ जी, दीपी का जी, क्लियर हुआ नहीं हुआ बच्चे, करन पीद, ऐसा ही के लिए बच्चे, कम से कम 7-8 महीने का रंट फिर तो करना ही करना पड़ेगा, ठीक है, चली जा आके चलते हैं, हरमन बाजवा जी बोल रहे हैं, सरो, चलो सर आगे, ओके, नेक्स न्यूस हमा चेंपेंशिप हार गया, या इस बॉइस को तो सबको पता ही होगी, गर्ल्स ने भी शायद देखा ही हो, लेकिन जिन गर्ल्स का स्पोर्ट में इंटरस्ट नी होने भी याद रखनी पड़ेगी, लेकिन पहली वर्ल्ट टेस्ट चेंपेंशिप हुई थी, ठीक है, जो इंग्लेंड, रोज बॉल स्टेडियम और यहां पर काईली जैमिसन, काईली जैमिसन जो थे न्यूजिलेंड के इनको दिया गया है, प्लेयर आफ दा मैच अवर्ड, प्लेयर अफ दा मैच अवर्ड, तो ये क्वेश्चन से याद रख लेना, बेसिक से क्वेश्चन है, आ इंगा नाम याद रख लेना, ग्रैग बासले, आइसीजी के करेंट चेर परसन है, ठीक है, और ये कुछ बेसिक बेसिक चीज़े है, और न्यूजिलेंड के क्याप्टन याद रख लेना, ये केन विलियम सन, ठीक है, इस वनोदा जैम्रेस गाय, ठीक है, काफी अच्छे प के, जिनको शिफ्ट कर दिया गया है, तो मेरा कॉश्चन आप लोगों से है, कि ICC का 2021 का मैंस T20 वर्ल्ड कप, कौन सी कंट्री अब होस्ट करेगी, हाँ जी, ओके, रिलेक्सो चपल भी मारे साथ है, यूए, यूए, बहुत अच्छे, बहुत तेजी से लोग अंसर कर रहे है, ठीक है, तो हमारे जो इंडियन क्रिकेट में सबसे टॉपमोस पोजिशन पे, सब्सक्राइब कर दिया कि 2021 का जो वर्ल्ड कप, ठीक है, टी ट्वंटी वर्ल्ड कप जो इंडिया में होना था, टीक है, नेक्स, हमार में हमेरे स्पोर्ट से एक ओर न्यूज, ओलंपिकAPP थीमस पृंग, इंडिया का ओलंपिक tiमस ऑंग, लक्ष तेरा सामने यह, ministry of youth affairs हमारे sports में minister कोन है minister of sports किरन री जी जू इनों एक song launch किया है ठीक है लक्ष तेरा सामने है ठीक है और यह song किसने गाया है मोहित चोहान ने तो वह यह लक्ष तेरा सामने है अब यह किसके लिए motivation के लिए है कि हमारे जो प्लेयर्स जो ओलंपिक में जा रहे हैं कुछ मैडल वगयरा जीत पाए है वैसे देखो song से बात नहीं वनेगी मैडल जीत के दिखाना पड़ेगा question अब देख लेते हैं ओलंपिक में इंडिया मैडल ला सके उसके लिए center government की scheme चल रही है tops याद रखना center government की scheme चल रही है target olympic podium scheme और जो 2021 में Tokyo olympics हो रहे है उनका यह musket कौन है musket का मतलब figure एक logo यह जान बूचकर मैंने figure रखी है इसका नाम याद रखना paper में तुम्हें musket पुछा रहा सकता है musket क्या है एक unique figure और logo तो musket का नाम है मेरिट हुआ ठीक है यह हमरे पास musket है जो olympic Tokyo olympics के लिए तो Tokyo Japan में olympics होने जा रहे हैं और हमारे players को sponsor कौन कर रहा है हाँ जी kids को जो हमारे पास kids होती है player जो kids पहनते हैं उनको sponsor कौन कर रहा है MPL आपने देखो इंडियन cricket team को भी mobile premier league नाम से हमारे पास entity है जो जर्सी पर आपको नाम दिखाए देता है तो MPL ही हमारे players को Indian players को olympic में भी kids provide करके sponsor कर रहा है ठीक है तो यह चीज़े basic basic चीज़े जो हैं वो याद रखनी है सबने अगर मैं बात करूँ टोक्यो ओलंपिक की चले question आप लोगों से मैं पूछू है यहाँ पर कहीं सारी चीज़े मैंने आपको बता दी ठीक है और question में आप लोगों से क्या पूछना चाहूंगा कि जो 2021 के टोक्यो ओलंपिक्स हैं उनकी theme क्या है जल्दी से comment section में comment करके बताओ motto sorry not theme motto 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 of Tokyo Olympics Tokyo Olympics का motto क्या है एक टैग लाइन दी जाती है न नवदीप को बचे टॉप्स के center comment scheme चलाई थी जहांपर players की help की जाएगी जो potential रखते है medal लाने का उस scheme की फुलफोर में target olympic podium scheme target olympic podium scheme इस scheme के तहत जो players potential रखते हैं जो medal ला सकते हैं उनको अच्छी डाइट दी जाएगी ताइफन मिलेगा पैसे मिलेंगे जो help चाहिए वो सब मिलेगी कि I am okay सबसे पहला में पास साइण सरह दिव्या शर्मा का फिर मेरे पास न२हा का सइण सरह है फिर योगेश का साइण सरह है ओके फिर मेरे पास अपरणिती शर्मा जाइंसर आएं फिर नेहा का जाहिए जोती प्राशर का उन्सर ठीक है तो यू नाइटिड बाई इमोशन्स याद रखेंगा United by emotions ठीक है मोटो ऐसा question आने के chances बहुत अच्छे रहेंगे देखिए क्या है कि अगर Olympic हो जाते हैं माल लूंपिक हो होने से होने के बाद अगर आपका exam होता है तो जारा तर question आपको प्लेयर से लिटिड आएगा अगर आपका exam Olympic होने से पहले हो गया तो आपको इस तरह का question आ सकता है कि Olympic का motto क्या था Tokyo Olympics का इस टाइप के questions आपको generally देखने को मिलेंगे ठीक है चले जी next news की तरफ चलते है next news है मार पस गोवा बिकेम rabies free state in India भारत की पहली ऐसी state जो rabies free हो गई है तो अगर हम बात करें यह declaration किस ने की है गोवा के chief minister promote सावंत ने तो गोवा के chief minister का नाम याद रखना प्रमोट सावंत और center government ने मिशन चलाया था mission rabies जिसको बहुत अच्छे से go on execute किया अब यहां पर rabies की बात करूँ तो आपने बच्छे एक बात याद रखना है कि दो virus response होते हैं एक तो हमारे पास rabies virus जो rabies के रिस्पोंसिबल होता है इसके लावा लाइसा वाइरस ठीक है यह वह वाइरस है यह वह वाइरस है जो rabies के लिए रिस्पोंसिबल माने जाते हैं ठीक है हमने काफी advancement कर लिया है और rabies की vaccine अब काफी sorted और simplified form में हमारे पास available है लेकिन यह सब तब हो पाया जब rabies की vaccine मना पाए just like covid की vaccine हमारे पास धड़ले से लग रही है अब मेरा question आप लोगों से बच्चे यह है कि 1979 में किस scientist ने rabies की vaccine discover की थी rabies vaccine developed by whom in 1969 sorry not 79 1969 हाँ जी who discovered ठीक है परनी परनीता जी लूइस पैश्चर नहीं जी नहीं जी नहीं कि गलाद अंसर दे रहे है देखो यार याद रखना है नाइन्टी में येर मेंशन किया है 1969 याद रखना है बच्चे जो हमारे पास person थे उनका नाम सिंपल सा नाम याद रखना है जोर्ज बेरन ठीक है जोर्ज बेरन वो परसन थे जिन्होंने 1969 में हमारे पास rabies के लिए वैक्षिन डवलप की थी जो एक गेम चेंजर वैक्सीन थी ठीक है हां जी क्लियर सो डू रिमेंबर दैट पर्टिक्लर थिंग सिंपल सा कोशन है याद रखिएगा अच्छा एक बात और अभी न आप क्योंकि देखो एक न्यूज मिस्कर रहे हो तो एक न्यूज में कई सारे पॉंट आ रहे हैं हो सकता है कि उसी न्यूज से पर पोश्चन आ जाए एक नंबर आपका गवाद चला गया एक नंबर आपने गवा दिया तो आप कहीं हजार स्टूइंट से पीछे और रह चले जी next news देख लेते हैं Reliance Industries meeting held virtually Reliance Industries जो इंडिया की सबसे बड़ी companies में से एक है उसके एक meeting हुई थी है अभी Reliance Industries annual general meeting क्या-क्या की announcements की गई तो बड़ी announcement की क्या की Reliance Industries ने जिसके chairman मोकेश ममानी है कि 75,000 करोड Reliance Industries हमार पास किसमें इंवेस्ट करेगी हाँ जी clean energy में कि इंडिया के अंदर clean energy ऐसी energy जो pollution ना करे उसमें इंवेस्ट करेंगी सबसे interesting चीज़ जो मुझे लगी बच्चे जहां से सुनिएगा साथी के बहुत बड़ी company है Aramco यह वर्ल्ड की सबसे बड़ी oil producing company है और एक चीज़ और याद रखना इसका owner कोन है साथी गॉर्मेंट इसका owner कोन है साथी गॉर्मेंट तो यह भी एक बड़ी important चीज़ आपने आद रखने वर्ल्ड की सबसे बड़ी company है तो साथी अरेमको के जो chairman है उनको रिलाइंस बोर्ड में independent director बनाए गया है आपको गया ऐसा क्यों क्योंकि actually साथी अरेमको future में बहुत बड़ी investment करने जा रहे है रिलाइंस इंडस्ट्रीज में यानि रिलाइंस इंडस्ट्रीज के अंदर एक भारी भरकम investment होगी और वो कौन करेगा Saudi Arabia तो एक positive step in Indian economy को इससे काफी अतक फायदा मिलेगा boost up मिलेगा जैसे अगर आपको यादो पिछले साल कोविड के दुरान Google न manufacturing unit भारत में establish के जाएगा यह कुछ बड़ी announcements है जो रिलाइंस इंडस्ट्री ने की है इसके लावा 5G सेक्टर में भी रिलाइंस इंडस्ट्री उतरने जा रही है 5G सेक्टर में भी काम करेंगे 5G को लेकर मैंने last lecture में कल के lecture में आपको कुछ important points बताये जो आपने याद रख रही है ठीक है रिलाइंस इंडस्ट्री नाइंटीन से भारत में काम कर रही है धीरु भाई अम्मानी ने इसको establish किया था ठीक है तब से भारत में हमारे पास काम कर रही है एक interesting point और बताना चाहूंगा मैं आपको रिलाइंस इंडस्ट्री इसके अंदर LIC का भी शेयर है रि रिलाइंस इंडस्ट्री में आप देखेगा कि LIC की भी शेयर होल्डिंग है 7.98% अपने आप में बड़ी interesting बात है ठीक है और रिलाइंस इंडस्ट्री सिरफ हमारे पास जियों के लेकर डील नहीं करती है ओयल में भी काफियात तक डील करती है ओयल में natural gas में आपसे question manage करती है यह भारत की कौन सी स्टेट में स्थित है जरा comment section में comment करके बताना कि जो D6 block है जहां पर natural gas reserve है यह भारत की कि स्टेट में स्थित है हाँ जी गुजरात में नहीं है सब कुछ गुजरात में नहीं है मुंबही स्टेट कब से होगा सुगवीर सिंग कि देखो बच्चे आंध्रा प्रदेश मिनाक्षी जोधरी ने मेरा पहला सही अंसर दिया है देखो D6 block जो है बच्चे वह हमारे पास आंध्रा में असाम में नहीं है इस इन आंध्रा प्रदेश ठीक है D6 block जो है वह एक हमारे पास important block है जहां से natural gas extract की जाती है और lines industries इसको manage करती है भारत में कहीं जगाओं पर इस इंडस्ट्री ओल और नेच्ट्रल गैस का काम करती है देश में कहीं सारी refineries reliance industries on करती है तो काफी कुछ है reliance industries के पास देखे बहुत से लोग मुकेश ममानी को पसंद नहीं करते ठीक है देखे वह आपकी personal choice है कि आप उन्हें पसंद करिये ना करिये ठीक है कुछ लोग बोलते हैं कि he is sponsored by Prime Minister Modi तो एक बात ये भी है कि जो genuine बात है कि वह Modi के आने से पहले भी बहुत अमीर थे no doubt अब उनकी wealth काफी गुना बढ़ी है over the period of time लेकिन वह wealth बढ़ने का major reason क्या है कि जो उन्हें और फॉर्म से investments मिली है और जो उन्हें business model त्यार किया है ठीक है वो भी काफी हत्तक responsible है no doubt government की help होगी मैं उसमें कुछ नहीं कहूंगा लेकिन आप उस चीज़ को deny नहीं करते कर सकते कि मुगेश हम्मानी ने खुद भी काफी हत्तक company को एक नए level पर पहुँचा है ठीक है नेच्स हमारे पास इंडिया एज अजीदावाल नेशनल security advisor तीक है अगया आगा बात करें नेंसे क्या हुआ होता हैhen national security advisor हमारे रख्शा इंडिया का नाम याद या रखना अजी तो James Bond of India के नाम से हम कि ने जानते हैं हाँ जी याद रखेगा अजी दोवाल अजी दोवाल known to be James Bond of India इन्हों ने इनको रिप्रेजेंट किया SEO की मीटिंग में SEO क्या है शेंगाई Corporation Organization इनकी मिटिंग कहा हुई थी आप यह याद रखना दशांबे जो की तजीकिस्तान की कैपिटल है चले SEO के बारे में थोड़ा साम बात कर लेते हैं फिर हम बात करेंगे इस पूरी न्यूस के बारे में SEO शेंगाई Corporation Organization ठीक है यह एक military plus economy कलाई है जो 2001 में established हुआ 2001 में और याद रखेगा इसके total member country कितने है eight member countries है खास बात क्या है जो खास बात मुझे लगती है one of the interesting fact कि इसका नाम क्या है शेंगाई Corporation or Mansion शेंगाई Corporation इसका headquarter कहां है इसका headquarter Beijing में आम тут है headquarter बीजिंग में तो यह चीज आप सोटी चीज है वह याद रखेगा एड़魁 रखेगा कि headquarter इसका बीजिंग में है पर terrorism को ले बात हो बहुत थी अब देखिए हमारे शो नेस्यल सीडियोरेटी ऐड्वाइजर रोने सीधा- रो पाकिस्तान के खिलाफ एक्षन लें और उसके टेर्रीस्ट केंप्स खतम करने में हल्प करें. आपको चुनकर रहा है योगी पाकिस्तान भी मेंबर है, पाकिस्तान मेंबर है ठीक है SEO में इंडिया भी मेंबर और पाकिस्तान भी मेंबर है लेकिन इंडिया के National Security Advisor ने सीधा सीधा का कि सभी Countries को एक साथ आना चाहिए और पाकिस्तान में जो terrorist group है उनके खिलाफ करवाई करनी चाहिए क्या SEO terrorist group के खिलाफ करवाई करता है तो आपको मैं अंसर देना चाहूँगा याद रखेगा हमारे पास एक group exist करता है rats के नाम से ठीक है there is a group a permanent organ of SEO SEO का ही एक permanent organ है अगर आपने कभी पढ़ा हो SEO का permanent organ है rats rats की full form है regional anti-terrorist structure याद रखेगा regional anti-terrorist structure मैं full form लिख भी देता हूँ रीजनल anti-terrorist structure यह हमारे पास एक permanent organ है किसका SEO का ही एक permanent organ rats जो सिर्फ terrorism को लेकर काम करता है तो आप से यह भी question आ सकता है paper में कि rats नाम का जो permanent organ है वो किस organization से relate करता है तो SEO से relate करता है जिसमें इंडिया भी member है पाकिस्तान भी member है आप मुझे बताव SEO का headquarter तुमने देख लिया आप मुझे बताव रैट्स का headquarter का है हाँ जी देखते हैं कौन सही अंसर करता है रैट्स का headquarter का है अजी वेर इस the headquarter of reds सबसे पहले सही अंसर आया मेरे पास योगेश अगरवाल का वेरी गुड योगेश वेरी गुड ताशकंद में हमारे पास आपको देखने मिलेगा SEO का headquarter ताशकंद इस इन उजबेकिस्तान ठीक है ताशकंद इस इन उजबेकिस्तान ठीक है गुड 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 जोती पराशर पुनीत अजय कुमार निहा विशाल मुस्कान ठीक है हां जी हां जी नवलप्रीत ओके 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 गुड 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 तो डूरिमेंबर की हमरे पास रैट्स का जो हेड़कॉर्टर है वह आपको देखने मिलेगा ताशकंद उजबेकिस्तान में हां जी क्लियर ताशकंद उजबेकिस्तान में चले जी नेक्स नूस की तरफ चलते है वेरी गुड कुल दीप कौर अमन्दीप सिंग प्रिंस यादव काफी बच्चे सही अंसर दे रहे है ठीक है चले जी रिकॉल कराना पड़ता है संधीप प्रजापती कुछ चीज़े रिकॉल करानी पड़ती है ओके नेक्स्ट नुमारे पास सिंपल न्यूज़ा जो आपने सीधा-सीधा याद रखनी है आये एम बैंगलोर को बेस्ट रेंकिंग मिली है इंडिया के अंदर फ इसको प्रॉपर नाम दिया गया है तो बेस्ट इंडिया को किसको डिक्लेर किया गया है आएम बैंगलोर को सीधा-सीधा कोशन याद रखने ला इंडियान इंसिटूड ऑफ मेनेजमेंट बैंगलोर ठीक है इसमें कोई इंडिरेक्ट कोशन नहीं आएगा हां जी क्लियर इ इश्की और थवस्ता के बारे में बात करते हैं तो उसमें हम रेफरेंस का लेते हैं GDP का रेफरेंस लेते हैं GDP here means what? Gross Domestic Product, ठीक है GDP here means what? Gross Domestic Product, ठीक है GDP के बारे में Economics में हमने कहीं बार पढ़ा है तो यहां पर बात हो रही है Credit to GDP Ratio जो bank loan देते हैं जो credit देते हैं, loan देते हैं और जो GDP का ratio है वो इंडिया का बड़ा है, यह report किसमें दी है और कितना हो गया है यह भी आपको याद रखना पड़ेगा, that is 56.075% या 56.07 इतना याद रख लेना सीधा सीधा question, ठीक है? हाँ जी clear? तो यह थोड़ा सा improve होता दिखा ही दे रहा है, अगर मैं यहाँ पर बात क किसमें दी वो जाड़ा interesting है, BIS में, Bank for International Settlement, बहुत से बच्चों ने इसके बारे में नहीं सुना हुआ, लेकिन BIS बड़ी interesting organization है, मैं आपको समझाता हूँ कैसे, देखिए, भारत में एक Central Bank है, RBI, सब ने सुना हो नाम, Reserve Bank of India, ठीक है, भारत का जो Central Bank है, वो है Reserve Bank of India, US का Central Bank ह जाए, US Federal Reserve, ठीक है, US का Central Bank है, US Federal Reserve, चाइना का हमारे पास है, People's Bank of China, यह हर एक country के Central Bank है, तो हर country में कोई ना कोई Central Bank होता है, अब Central Bank क्या करता है, अपने देश के banking system को control और manage करता है, हमारे पास क्या करता है, Central Bank किसी देश का Central Bank क्या करता है, उस देश के अंदर, जैसे RBI क्या करेगा भारत के अंदर banking system को control and regulate करेगा US Federal Reserve USA में वही करेगा People's Bank of China China में वही करेगा लेकिन इन सब में आपस में भी coordination होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए यानि की Reserve Bank of India की Coordination किसके साथ होनी चाहिए US Federal Reserve के साथ US Federal Reserve की Coordination किसके साथ होनी चाहिए People's Bank of China यानि की World के सभी Central Banks को World के जितने भी Central Banks है उनको आपस में मिलकर Coordination के साथ काम करना चाहिए इसके लिए एक organization काम करती है वो है BIS Bank for International Settlement जो की established हुआ था 1930 में ठीक है इसका headquarter आपको देखने हो मिलेगा Basel Swizer Land में Basel is a place name that is in Swizer Land अब जो चीज़ बच्चे याद रखने वाली है वो क्या कि जो BIS है वो क्या काम करता है कि मेंबर कोन है पहले आपको यह बता दू किसके टोडल 62 Central Bank members है कितने members है 62 Central Banks इसके member है जैसे इंडिया का Central Bank RBI US इस तरह से कुल 62 World के Central Bank इसके member है यह भी मुझे याद रखने है ठीक है हाँ जी clear तो यह basic basic चीज़े मुझे यहाँ पर याद रखनी है और यहाँ पर important चीज क्या हो जाती है कि यह guidelines भी issue करता है तो इसी की तरफ से मेरे पास report है यह मैं simple सा question पोछूँँगा यह वाला question काफी simple है कि BIS ने bank for international management ने पूरे world में banking sector को stabilize करने के लिए दिये है बेसल नॉम्स तो BIS की तरफ से अभी तक कितने बेसल नॉम्स आये हैं बहुत simple question है कितने बेसल नॉम्स अभी तक आये है हाँ जी BIS की तरफ से अभी तक कितने बेसल नॉम्स आये है गितांजली का सबसे पहले अंसर है फिर अंकिता गरत का है योगेश अगरवाल का है बेसल नॉम्स तीन है बेसल वन बेसल टू और बेसल थी इसमें आज रखना latest guideline थी बेसल 3 ठीक है लेतस guideline कोन सी थी बेसल 3 тобया हां जी clear लेतस guideline हमर पास थी बेसल 3 ऐक जो आय थी after the financial crisis ले लास्ट financial crisis ठीक है उसके बाद हमर unfair दो जार राट के जा तो उसके बाद ये रिलीस किये गए थे चलिए जी वेरी गुड सुटेंट्स नेक्स हमारे पास DRDO से रिलेटेड न्यूज है DRDO जो गवर्मेंट की एक एंटेटी है दिफेंस रिसर्च डेवलप्मेंट और्ग्नाजिशन DRDO के बारे में बेसिक आपको पता ही होगा बहुत बार रिपीट करता हूं फिर से एक बार बता देता हूं जी सतीश रड़ी चेर परसन है, तीक है, जी साथीश रेड़ी हमार पस चेर परसन है, हेड़कckenटर नई दिल्ली में है, ठेक है, और DRD हमार पास जनरली मिजाइल बनाने बगारे का काम करता है, तेक है, So इसने एक नई मिजाइल बनाई है निर्भय 네 केनाम से, ठीक है और इसको टेस्ट कहां से किया गया ITR चांदीपूर ओडिसा से भारत में जारतर मिजाइल कहां से टेस्ट की जाती है ITR चांदीपूर से Integrated Test Range चांदीपूर इस रेंज के अंदर इस एरिया के अंदर एक आइलेंड है आइलेंड का नाम याद रखेगा A.P.J. अब्दूल कलाम आइलेंड हमारे former beloved scientist के नाम पर डॉक्टर A.P.J. अब्दूल कलाम आइलेंड है ठीक है तो वहां से हमारे पास जो Missiles है वो टेस्ट की जाती है अब निर्वे मिजाइल अपने आम में खास है निर्वे मिजाइल अपने आम में खास क्यों है क्योंकि ये भारत की पहली Indigenously developed cruise missile है भारत के पास cruise missile पहले भी है लेकिन वो jointly बनाई गई है जॉइंटली बनाई गई है अभी बात करता हूं उसके बारे में भी लेकिन ये भारत की पहली cruise missile थी जो इंडिया ने खुद अपने दम पर बनाई है तो cruise missile क्योंती जिसमें speed control की जा सके और इसको develop करने में ADA ने खास role play किया है अगरनौटिकल development establishment जो DRDO के साथ ही काम करते DRDO के एंटर ही काम करती है ADA तो basic basic चीज़े याद रखना कि निर्भे एक cruise missile है और भारत की पहली सदेशी तक्नीक से निर्मित cruise missile है भारत में एक और cruise missile है ब्रहमोस लेकिन ये joint venture है किसका इंडिया और रश्या का तो ये इंडिजीनिस नहीं कहेंगे ना इसको ब्रहमोस को हम इंडिजीनिस नहीं कहेंगे क्योंकि इसमें रश्या भी help कर रहा है लेकिन हा निर्भे भारत की पहली खुद से सवदेशी तक्नीक से निर्मित हमारे पास बनाई गई cruise missile है हंजी clear तो ये basic basic चीज़े हैं जो आपने सबने याद रखनी है चलिए question में आप लोगों से पूछ लेता हूँ ADE की बात हुई Aeronautical Development Establishment इसने अभी कुछ टाइम पहले निशान्त नाम से एक equipment डवलप किया था तो मैं आपसे यह पूछना जाता हूँ अब मुझे comment section में comment करके बताओ कि निशान्त किस तरह का defense equipment है जल्दी से comment section में comment करके बताओ इसको ADE ने develop किया है Aeronautical Development Establishment ने तो निशान्त किस तरह का हमारे पास एक defense weapon है यह defense equipment है It's not a cruise missile Meet जी It's not an underwater missile Guru Sevak जी PDF इसका Bright Academy के channel पे मिल जाएगा आपको यह UAV है submarine भी नहीं है missile भी नहीं है बच्चे मैं आपको बता दूँ यह है क्या यह UAV है सुकर है सरजी कुछ बच्चे सही answer कर रहे है करण भीर सिंग सुर्जीत सही answer कर रहे है उसके बाद नहीं उसके बाद योगेश का सही answer है कुलविंदर का सही answer है It's a UAV UAV का मतलब होता है unmanned aerial vehicle drone भी बोल देते हैं ठीक है तो याद रखना निशांत नाम से हमने UAV develop किया भी recently जो surveillance का काम करता है और target tracking का काम करता है ठीक है तो याद रखना क्योंकि अभी drone काफी जाना अभी न्यूज में क्यों न्यूज में अभी पाकिस्तान ने drone का यूज करके इंडियन एरफोर्स के बेस पर हमला किया अगर आपको पता हो तो पाकिस्तान अपनी घटिया और थर्ड क्लास सरक्ता से कभी बाज नहीं आएगा वो कभी अपनी development का नहीं सोचते वो यह सोचते हैं कि इंडिया को कैसे problem create की जाए तो इसलिए वो एक बरबाद और एक failure nation है और failure state ही रहेंगे जब तक वो यह सोचते की बात करते थे बीटी ब्रिंजल की बात करते थे बायो टेकनोलोजी हम जीन एडिटिंग के थ्रू बायो टेकनोलोजी ब्रिंजल और सब की बात करते लेकिन अब जीम क्रॉप्स में एक और नाम जुड़ गया है वो है रबड तो वर्ल्ड की पहली genetically modified rubber की sapling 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 का मतलब कि हमारे पास हां जी रबड रिसर्च इंस्टूट ऑफ इंडिया कहां पर है अब मैं अगर कोश्चन पूछोंगा तो यह कोश्चन पूछोंगा ना कि रबड रिसर्च इंस्टूट ऑफ इंडिया भारत में कहां पर है तो आपको अंसर मिल गया रबड रिसर्च अगर इसने बनाई है तो इसको अप्रूवल किसने दिया तो आपने याद रखने बचे कि जैनेटिक इंजिनरिंग अप्रेजल कमेटी एक बॉड़ी का नाम याद रखना पिछले लेक्टर में मैंने बताया है पंजाब के एक्जाम में अधाया बड़ी है जो जीएम क्रॉप्स को अप्रूवल देती है जैनेटिकली मोडिफाइड क्रॉप्स को भारत में कौन देता है हांजी पटवारी वाले बच्चें एक्रिकल्चर हांजी जी एएए जीएए अगनेटिक इंजिनरिंग अप्रेजल कमेटी ठीक है बीटी क्यों आई थी क्योंकि pink ball warm की बहुत जारा problem थी उसको खदम करने के लिए BT cotton आ गई थी भारत में सबसे पहले BT cotton हमारे पास यूज हुई थी चलिए आप से मैं question पूछ लेता हूं ठीक है आप मुझे comment section में comment करके बताओ कि एक simple सा question environment protection को लेकर यह सारा concern मन जाता है GM crops को generally असानी से approval नहीं मिलता क्यों नहीं मिलता environment protection को खतरा रहता है तो अब मुझे comment section में comment करके बताओ कि environment protection act भारत में कब introduce हुआ था last हां जी environment protection act हां जी last environment protection act मेरे पास सहीं सर अब सेısन के पुलकइद महा जना में पुलकीद महा जन में रगकलके म्हाजन अल्छ जयान सरहां टाने चहीं 3 नवल प्रीट सिंग है नवीश का सहीन सरह आं सानु को सहीं सरह है फिर मानवी मित्तल जी का सही एंसर है, रूबी का सही एंसर है, करीना का सही एंसर है, very good, 1986, ठीक है, हाँ जी, 1986, भाई हमारी IT टीम को अच्छा नी लग रहा, ठीक है, जो बच्छे वीडियो देख रहे हैं, वो लाइक कर दीजिए, ठीक है, अगर आपको वीडियो अच्छे करने के लिए भारत का पहला सर्देशी तकनीक से निर्मित एयर्क्राफ्ट कैरियर, यह एयर्क्राफ्ट कैरियर क्या होता है, बहुत बड़ा समुद्री जहाद होता है, जिसके उपर कई सारे हमारे पास fighter planes खड़े रहते हैं, जो हर टाइम attack करने के लिए त्यार रहते हैं, तो इसके अंदर ही nuclear missiles भी होती है, एयर्क्राफ्ट कैरियर के अंदर, बहुत बड़ा एक system होता है, तो भारत का पहला एयर्क्राफ्ट कैरियर, जो 2022 में मिल जाएगा, उसका नाम कहा है, INS Vikrant, और इसको बना कोन रहा है, question या दखना, कोचीन shipyard limited, कोचीन shipyard limited बना रहा है, भारत का पहला, हाँ जी, कोचीन shipyard limited बना रहा है, भारत का पहला, हाँ जी, एयर्क्राफ्ट कैरियर, देखो, एयर्क्राफ्ट कैरियर भारत के पास के पहले नहीं है, आपको मैं थोटी सी history बता देता हू यहां पर जान सुनना भारत का सबसे पहला aircraft carrier था INS Vikrant जी हां मैं सही बता रहा हूं यह हमने UK से purchase किया था यह retire हुआ यह retire हुआ और इसके metal से बनी Bajaj की V-bike Bajaj वालों ने इसको खरीद लिया scrap में और इसके metal से Bajaj की V-bike बनाई हमारा दूसरा aircraft carrier था INS विराट यह भी retire हुआ अब इसके metal का क्या करना उसके उपर अभी गहमा गहमी चल रही है और तीसरा aircraft carrier जो इकलोता aircraft carrier जो अभी operational है याद रखना भारत में इकलोता aircraft carrier जो अभी operational है operational का मतलब जो काम कर रहा है उसका नाम है INS Vikramadity यह दोनों retire हो चुके हैं यह दोनो 24 से दोनों aircraft carrier हिए कोश्चन समझाया या नहीं अब दो कौश्चन बहुत बहुत है वह क्या बारत में एक aircraft carrier अभी working है काम कर रहा है उसका नाम है INS Vikramadity भारत में एक ओर aircraft carrier 2022 में आजाएगा जो इंडिया खुद से बना रहा है उसका नाम है INS Vikramadity दो कोशन बहुत इंपोर्डेंट दोनों याद रखने हैं चले एक लास्ट कोशन में आपसे पूछ लेता हूं मुझा आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ आई एनस विक्रमादित्य इंडिया ने कौन सी कंट्री से प्रचेस किया था हां जी था नगुए पी आया है होकर नंकितारक फैली अंसर दे चुकिल लेरी खोडंकितागर तो हमारे पास अरश्य थे क्लियर उखक है तक है लुञार की तक है तक अ तक है पुझ हम और अ लुठा जीग लूश्य तक कि साहीं सरे फिर संदीप का संधीब का सहीं सर ए लेनु मितल कुलविंदर मंजीत करीन अभिशेक मदान सो रश्या ठीक है रश्या हमारे पास जी हां रश्या से हमने इसको प्रचेस किया दा इरान नहीं है मंदीप सिंग रश्या है एड्मिरल गोर्शकॉफ इसका पुराना नाम होगा करता था आपको यह भी बता दूमें कि आइनस विक्रामधिति का पुरान नाम होता था एड्मिरल गोर्शकॉफ और बाद में इसका नाम क्या पड़ा आइनस विक्रामधिति चलिए जी आगे चलते हैं एक समारे पास टू डेज हमिस फेस्टिवल सेलिब्रेटेड इन लद्दाक तो लद्दाक एक यूनिन टेरि इस पूरे अफसर पर एक स्पेशिल डांस किया जाता है चम डांस तो अगर पेपर में कभी कोश्चन आगे कि चम डांस कौन से एरिया से अब्जेक्टिटिट है तो लद्दाक से और इस पर एक अलग का से डिवल की लिकर भी शराब भी सर्व होती है चांग ठीके तो कोई चांग टेस्ट करना चाहे जैसे आए कि मोका मिल जाए हैं में कुछ सो गम का मिलेव चियंग करने का और मजा ही आ जाए है चलो एक question पूछ लेता हूं मैं लद्दाक से related लद्दाक हमारे पास एक union territory है ठीक है लद्दाक के अंदर अभी आर्मी ने एक project शुरू किया था ताकि education opportunity प्रवाइड कि जा सके लद्दाकी students को हां जी लद्दाकी students को education opportunity प्रवाइड की जा सके उसके लिए इंडियन आर्मी ने कौन सा project स्टार्ट किया है रिसेंटली लद्दाक के अंदर जल्दी से बताओ comment section में comment करके सब इंस्पेक्टर के लिए सफिशेंट है पंजाब की jobs के लिए सफिशेंट है सिर्फ जो civil services को छोड़कर ठीक है state civil service को छोड़कर अंकित अकर यौन टेब नहीं है मैं इंडियान आर्मी का पूछाइं special ध्यान से सुनों मैं पूछ आओ एंडियन आर्मी इंडियन आर्मी इन अर्मी लेप्रेट शुरू किया हुआ है इगनि इगनाइटेड माइंड इंड्यान सी द्हां वाइव इंडियन आरमी ने मैं इ इगनाइटिड माइंड्स इगनाइटिड माइंड्स तो यह चीज याद रखना सिंपल सा कॉश्चेन है मेरे पास ठीक है चले जी आगे चलते हैं हमारे पास next news की तरफ एक्सपोर्ट डेस्पोर्ट डेस्पोर्ट एक्सपोर्ट किया उसके पर एक रिपोर्ट आई है और रिपोर्ट में थोड़े से चोकाने वाले तक हमें सामने देखने को मिले हैं वह क्या कि चाइना हमारा second largest export destination बन गया है जहां से सुनेगा समयने की कोशिश कीजिएगा मैं क्या कह रहा हूँ जो मैं कह रहा हूँ उसको समयने की कोशिश कीजिएगा इंडिया जो export करता है हिंडी में बोले तो निर्यात करता है हिंडी में कहेंगे निर्यात करना ठीक है तो इंडिया जो भी निर्यात करता है उसमें लंबर वन सबसे पहली कंट्री कौन से आते हैं यूएस से second country जो आई अब आई है वो है चाइना पहले कौन सी country हुआ करती थी UAE तो UAE चला गया है तीसरे नंबर पे और चाइना आ गया है second नंबर पे हाँ जी ध्यान से सुनिएगा मैं आपको क्या कह रहा हूं कि इंडिया जो है हाँ जी हाँ जी जो इंडिया है उसको ध्यान सुनिएगा इंडिया जो है वो हमारे पास जो एक्सपोर्ट करता है सबसारा किसको करता है USA को second करता है चाइना को और third करता है UAE को अब देखिएगा आप समयने की यहां पर कोशिच कीजिए चाइना जो है अपने साथ जितने पी country उन्सप को अपने साथ कही न कहीं क्या करके रखते है इन्वाल्व करके रखते है ठीक है और trade को लगातर बढ़ाने की कोशिच कर रहा है चाइना लगातर अपनी चाइना का एक बहुत ही famous initiative है सबसे जारा problem किसको होगी obviously USA को हाँ जी obviously USA को तो मैं यहां पर एक question आपको बताना जाऊँगा ध्यान सो सुनना चाइना के influence को रोकने के लिए एक साल पहले USA ने भी प्रजेक्ट शुरू किया BDN याद रखना paper में question आ सकते है पंजाब हरियाना वाले special blue.network so blue.network का ultimate objective है कि world में जो trade है उसको US के favor में लेकर आना लेकिन इस प्रोजेक्ट में BDN प्रोजेक्ट में USA के साथ दो countries और involved है आप जरा मुझे उन comment section में का नाम बता दीजिए अगर किसी को पता है तो कि blue.network में हमारे पास कौन से दो countries है उनके नाम जरा जल्दी से बता दीजिए B3W अलग है वो G20 का जगदीप सिंग जी वो G20 के द्वारा शुरू किया गया है चाइना पाकिस्तान नेया विशाल कैसी बात कर रहे यार युएस से very good सबसे पहले मेरे पास सही अंसर दिया हर्जीत सिंग ने फिर हर्मन ने दिया है लेकिन एक कंट्री मिस कर गए तो सही अंसर है और ऑस्ट्रेलिया एंड जैपैन यू रश्या कैसे साथ आ जाएगा यार साहिल सही अंसर कर रहे है कुछ बच्चे तो तेंदर को बताते हूं बीडियन है क्या इस काफी बच्चों को क्लारीटी नी हुई तो मैं बता रहे तो दिव्या शर्मा ने भी सही अंसर किया है तो ध्यान से सुनना बच्चे चाइना क्या चाहता है कि वह अपनी connectivity पूरे वयल्ड में अच्छी से बना ले और सभी कंट्रीज ट्रड के लिए व behavior के लिए उसके लिए अपर dependent हो जाय जाह जान से सुनना सभी कंट्रीज वयपार के लिए उसके लिए इपार teammate हो जाय तो तीन कंट्रीज ने US, Japan, Australia इन तीनों में मिलकर एक प्रोजेक्ट शुरू किया BDN के नाम से, एक प्रोग्राम शुरू किया BDN के नाम से, that is blue.network, जिसका main objective, main target क्या रहेगा, कि व्यापार को US से और अपनी favor में लेकर आना, are you getting my point or not? तो it's just a counter to OBOR, OBOR को counter करने के लिए हमारे पास यह है, चले जाएगे साब, आपको यह clear होगे होगी news यह वाली, ठीक है, आगे चलते हैं, next news की तरफ चलते है, next news हमारे पास, world top philanthropist, हाँ जी, world top philanthropist of the last century, पिछली एक century, उसमें सबस्वारा, मतलब कि charity किस ने कि, तो उसके एक list आईए, और उसमें proud moment for India, कि इंडिया के एक बहुत ही favorite person रहे, Jamshet जी Tata, जो Tata Group के founder भी थे, देखे Tata Group जो है, वो देश के लिए बहुत कुछ करता है, ठीक है, अभी भी हमारे पास Tata Group के जो workers है, Tata Group है, वो देश के लिए हमेशा ततपर हैं देश की help करने के लिए, रतन Tata इतने generous हैं कि अभी उन्होंने क्या का कि COVID में, उनकी company के जितने भी employees की death हुई है, उनकी salary continue रहेगी उनकी retirement तक, तो ऐसे generous person आपको कहां और कहां मिलेंगे, तो यहां पर आप देखेगा कि जमशेज जी Tata की जो legacy है, उसको रतन Tata ने बहुत अच्छे से आगे follow किया है, और biggest philanthropist जो रहे है, 1901 से लेकर 1999 तक, उसमें top 50 में सबसे first rank रहा हमारे पास जमशेज जी Tata का, top 50 में दो Indians जगा बना पाए, एक जमशेज जी Tata और दूसरे है अजीम प्रेम जी, अजीम प्रेम जी is the former chairman of Wipro, यह Wipro के former chairman उनका rank रहा बारवा, तो यह basic basic चीज़ जो है वो याद रखना, Tata Group के बारे में question पूछ लेता हूं, बहुत simple सा question पूछ ना हूं, although who is the current chairman of Tata, रतन Tata नहीं है, मैं पहले ही बता दू, who is the current chairman of Tata, हाँ जी, who is the current chairman of Tata Group, योगेश जगरवाल जी आप पीछे चल रहे हो, देखो, मेरे पास कुछ बच्चे ही सही answer कर पाए है, जिसमें मारे पास हरजीत है, अभिशेक है, ठीक है, सोनु है, ठीक है, नटराजन चंदर शेकरन, ठीक है, he is the current chairman of, हाँ जी, नटराजन चंदर शेकरन is the current chairman of Tata Group, याद रखना बच्चे, टाटा ग्रूप की बात हो रही है, तो टाटा ग्रूप एक बहुत बड़ा ग्रूप है, और अगर आप उसके बारे में basic information भी नहीं रख पाएंगे, तो हमारे पास गडबड हो जाएगी, ठीक है, तो टाटा ग्रूप की जब मैं बात करता हूँ, याद रखना, salt से लेकर software तक सब बनाता है टाटा ग्रूप, ठीक है, 1868 से हमारे पास देश के लिए काम कर रहा है, और नटराजन चंदर शेकरन इस देशिदा, current chairman of टाटा ग्रूप, चले जी, next news की तरफ चलते हैं, DRDO test fire pinaka rocket, तो DRDO ने pinaka rocket को test fire किया है, ये कुछ इस तरह से दिखाई देते हैं, ये देखिए, मैंने specially इसके लिए picture रखी है, तो इनको अभी test कहां से किया गया, ITR चांदीपूर, फिर से वह टेस्ट रिंग, integrated test wing चांदीपूर, ये हमारे पास rocket एक तरह से इनको rocket का जाता है, और ये जो healy areas है, वहाँ पर ये काम करने के लिए बहुत perfect रहते हैं, especially जो लद्दाख वाली रीजिन है, या जो चाइना के साथ हमें warfare करना पड़ जाए, तो वहाँ पर ये काफी कारगर साबित होंगे, इनको बनाने का काम किस ने किया है, फिर से armament research and development establishment और high energy material research laboratory, इन दो entities ने जो DRDO के इंडर काम कर रही है, मिलकर इसको establish किया है, तो इसको as it is याद रख लेना, इसमें indirect question आने की chances almost बहुत ही कम है, ठीक है, काफी कम है, ठीक है, चले जी, next हमारे पास, task force for bureaucratic reforms, bureaucratic reforms का मतलब, जो civil servants का जो nature, आजकल आप देखी रहे होंगे, कि कहीं बर सुनने को मिल रहा है कि, DC ने किसी को थपड़ मार दिया, जो शादी में मार पीट की, ठीक है, किसी का phone तोड़ दिया, तो भी bureaucratic reforms हमें चाहिए ही चाहिए, तो यहां पर क्या हुआ है, कि three members के task force बनाई गई गई है, जिसको lead कौन कर रहे है, Infosys के former CEO, S. Shibulal, Infosys जो इंडिया की बड़ी IT company है, उसके former CEO है, एक task force बनाई गई है, तीन members की, mission का नाम है, mission करम योगी, तो जो दो-तीन question आपको पूचे जा सकते हैं, पहला question, mission करम योगी किसने start किया, तो ministry of personal public grievances and pensions ने, और यहां पर दूसरी चीज़ क्या याद रखेंगे, एक तो यह point हो मरे पास होगा, दूसरी चीज़ क्या याद रखेंगे, इसको lead कोन कर रहा है, इसको lead कर रहे है, SD Sibulal, जो अपनी reports submit करेंगे, within a period of 6 months, और उसके बाद, शायद हमें, behavior में, कुछ changes देखने हो मिले, हाँ, कुल्लू में भी कुछ इंसिटा सा देखने हो मिला था, ठीक है, काफी हद तक हमें changes देखने हो मिले था, चलिए question पूछ लेता हूँ simple सा, Infosys company के right now CEO कोन है, जल्दी से बता दो comment section में comment करके, Infosys बड़ी IT sector की company है भारत की, हाँ जी, who is the current CEO of Infosys, सलिल पारिक नंदन इलकानी नहीं है, नंदन इलकानी चेर में ने बच्चे, मैंने CEO पूछा है, मैंने specially mention किया है CEO, so who is the current CEO of Infosys, सलिल पारिक, ठीक है, सलिल पारिक, current CEO of Infosys, okay, next हमारे पास, Central Government extended the tenure of attorney general, ठीक है, attorney general कोन होता है, पहले तो अभी हमारे attorney general कोन है, KK Venu Gopal, attorney general होता कोन है, देखिए आपको government की कोई policy पसंद नहीं, कोई system पसंद नहीं आया, तो आप government के उपर case कर दो, जैसा कि अभी file आपको पसंद नहीं तो case कर दो, तो government की तरफ से Supreme Court में कोई case लड़ने तो आएगा, तो government का जो first law officer होता है, उसको हम बोलता है attorney general of India, अभी 15th attorney general of India कोन है, KK Venu Gopal, इनके बारे में कहां बताया गया है, हमारे पास article number, कौन सा article deal करता है, हम जी जारा देखते हैं, बताईए जारा, कौन सा article deal करता है attorney general को लेकर, देखते हैं कौन होताता है, last question ही पूछ रहा हूँ आज के लिए, very good, Harjit Singh का सही अंसर अगर, बड़ी तेजी से काम कर रहा है, अंकिता गर, पुलकित माजन, नेहा विशाल, ठीक है, so article 76 जो है, वो deal करता है, हमारे पास attorney general के बारे में, attorney general बनने के लिए, आपकी qualification होनी चाहिए, equivalent to judge of supreme court, attorney general बनने के लिए, आपकी जो qualification होनी चाहिए, that is equivalent to judge of supreme court, and he is also known as, first law officer, of government of India, government of India के first law officer के रूप में, इनको जाना जाता है, और इनका tenure, extend किया जा सकता है multiple time, जब तक government existence में, तो याद रखेगा, अभी हमारे attorney general कोन है, KK Venu Gopal, और इनके बारे में, कौन सा article, political deal करता है, article number 76, okay, last news for the day of students, last news हमारे पास, Sajan Prakash, ठीक है, इनोने Tokyo Olympics में, qualify कर लिया है, पहली बार, किसी swimmer ने, Tokyo Olympics, मतलब कि, Olympics में, इडिया के लिए, qualify किया है, so, नाम याद रखेगा, आप से paper में, question पूछा बसकता है, कि Sajan Prakash, कौन से sports से related है, so, he is directly connected with, which sports, swimming, ठीक है, कौन सी states है, केरला से है, और Tokyo Olympics के बारे में, already मैं, सारे points आपको बता चुका हूँ, कि हमारे पास musket है, merit हुआ, ठीक है, और motor मैंने बता दिया, united by emotion, और वो सारे questions जो भी हमने थोड़ी देर पहले discuss किये, याद रखेगा, Tokyo Olympics को लेकर, तो students, आज के लिए इतना ही, ठीक है, और जैसा कि मैंने कहा, कि हमारे channel subscribe कर लिजिए, ठीक है, बैल आइकन को दबा दिजिए, ताकि आपको पता चलता रहे कि पंजाब या हरियाना में कोई जोब आ रही है, उसके अंदर क्या बदला हो रहे है, पेपर कव है, उसकी dates, उसका syllabus, वो सब आपको ताकि time to time information मिलती रहे, So, thank you students, have a nice day.